जय माता दी दोस्तों, आप देख रहे हैं Asardar Totke. आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूँ। जब पर्स रहेगा ऐसा तो खूब टिकेगा पैसा। इन उपायों को अपनाकर आपका पर्स हमेशा पैसे से भरा रहेगा। जब पर्स रहेगा ऐसा तो खूब टिकेगा पैसा। इसे जानने के लिए आप हमारी वीडियो को देखते रहिए। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने हमारे YouTube channel Asardar Totke को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिससे कि आप घर में अपने सुख और समृद्धि ला सकते हैं। अब मैं बात करूँगा टॉपिक की, जब पर्स रहेगा ऐसा तो खूब टिकेगा पैसा। हर कोई चाहता है कि उसका पर्स हमेशा पैसों से भरा रहे, कभी खाली न हो। लेकिन कई बार ऐसे हालात आ जाते हैं कि आपका पर्स खाली हो जाता है या महीने के आखिरी में आपको पैसों की तंगी का सामना करना पड़ता है। अगर आप चाहते हैं कि आपके साथ ऐसा ना हो तो आप इन बातों का ज़रूर ध्यान रखें, इससे आपका पर्स हमेशा पैसों से भरा रहेगा। ऐसी मान्यता है कि किन्नर को किया गया दान अक्षय पुण्य दान प्रदान करता है। इनकी दुआएं व्यक्ति को हर विपत्ति से बचा लेते हैं। यदि आप पैसों की समस्या से मुक्ति चाहते हैं तो किसी किन्नर से एक रुपये का सिक्का वापस ले लें। यदि किन्नर अपनी खुशी से आपको सिक्का दे देता है तो उसे हरे कपड़े में लपेटकर अपने पर्स में रखें तो रखें या तिजोरी में रखें। ऐसा करने से आपकी धन संबंधी परेशानी दूर होने लगेगी। आप अपने पर्स में पीपल का पत्ता रखें, जिससे आपके पर्स में धन की वर्षा शुरू हो जाती है। धर्म ग्रंथों के अनुसार पीपल में भगवान विष्णु का वास माना जाता है, इसलिए एक पीपल के पत्ते को गंगा जल से धोकर पवित्र कर लें। अब इस पर केसर से श्री लिखें और इसे अपने पर्स में इस प्रकार रखें कि यह किसी को नज़र ना आए। नियमित अंतराल पर यह पत्ता बदलते रहें। ऐसा करने से काफ़ी फ़ायदा होगा। देखने में आता है कि कुछ लोग पर्स में बहुत सी ऐसी चीज़ें रख लेते हैं जिनका कोई उपयोग नहीं होता और लंबे समय तक पर्स में रखे रहने से उनमें नकारात्मक प्रभाव बढ़ जाता है। इसलिए जो भी कागजात या अन्य कोई चीज़ जो गैर ज़रूरी हो उसे तुरंत अपने पर्स से निकाल दें।
ज्योतिष शास्त्र के अनुसार चावल शुक्र ग्रह से संबंधित अनाज है। वह किसी भी पूजा पाठ के दौरान देवी देवताओं को तिलक करने के लिए चावल भी चढ़ाए जाते हैं। लक्ष्मी पूजा के दौरान भी चढ़ाए गए चावल बहुत ही विशेष होते हैं। माँ लक्ष्मी को चढ़ाए गए चावलों में से 21 दाने लेकर एक कागज़ के पुड़िया बनाकर रख लें। अब इस कागज़ की पुड़िया को अपने पर्स में रख लें, इससे आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। पर्स में कभी भी कोई अश्लील चित्र या अन्य अश्लील सामग्री भी नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से पर्स की बरकत खत्म हो जाती है और जीवन में नकारात्मकता बढ़ने लगती है। भारत में नहीं, विदेशों में भी कहा गया है कि अपने पर्स और चाबी को कभी भी टेबल पर नहीं रखना चाहिए। ऐसा करने से घर में पैसे की बचत होना कम हो जाती है, इसलिए कभी भी पर्स को टेबल पर न रखें, इसे किसी सुरक्षित स्थान पर रखें। ये सुरक्षा की दृष्टि से भी काफ़ी सही होता है। इससे पर्स की के चोरी होने का खतरा भी कम हो जाता है। बहुत से लोगों का मानना है कि अगर आप अपने पर्स में अपने गुरु की छोटी सी तस्वीर रखें तो काफ़ी बरकत होती है। गुरु की तस्वीर पर्स में रखने से इसका सकारात्मक प्रभाव आपके जीवन पर पड़ेगा। गुरु की तस्वीर पर्स में रखने होने से आप खराब समय में भी राहत और आध्यात्मिक शांति महसूस करेंगे। गुरु की तस्वीर पर्स में होने से आपको धन से संबंधित परेशानी नहीं होती। आप अपने पर्स में गोमती चक्र, समुद्री कोड़ी, कमले घट्टे, चांदी का सिक्का आदि भी रख सकते हैं। ये सभी ये भी वस्तुएं माँ लक्ष्मी को अति प्रिय हैं। इनमें से कोई भी चीज़ पर्स में रखने से पहले थोड़ी देर माँ लक्ष्मी के चरणों में रखें, इसके बाद इसे पूरी श्रद्धा से अपने पर्स में रख लें। इससे आपके जीवन में सकारात्मकता आने लगेगी और धन से संबंधी मामले भी सुधरते जाएंगे। श्री यंत्र की तरह ही लक्ष्मी यंत्र व महालक्ष्मी यंत्र भी बहुत ही शुभ फल देने वाले माने जाते हैं। यदि श्री यंत्र न हो तो इन इनमें से कोई एक छोटे आकार का यंत्र आप अपने पर्स में रख सकते हैं। ये यंत्र सुख समृद्धि प्रदान करने वाले तथा जीवन में उन्नति प्रदान करने वाले माने गए हैं। तो ये थे दोस्तों कुछ ऐसे उपाय जो जिन उपायों को अपनाकर आप अपने पर्स को हमेशा पैसे से भरा रख सकते हैं। जब आप ये उपाय करेंगे, जब पर्स रहेगा ऐसा तो खूब टिकेगा पैसा। अगर आपको हमारी वीडियो या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हुई तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिससे कि आप घर में अपने सुख और समृद्धि ला सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।